प्लीज सब्सक्राइब प्रेस दबेल आइकोन हेलो फ्रेंट्स निशा क्रियेशन में आपका बहुत-बहुत स्वागत आज मैं आपको इस तरह का प्लास्टिक कैंवस का न्यू डिजाइन बताऊंगी यह आप हैंड फैंड में डॉर मैट में डाल सकते हैं इस डिजाइन को यह आप प्लास्टिक कैंवस का कोई भी प्रोजेक्ट तयार कर रहा हैं आप इस डिजाइन को उसमें अप्लाइ कर सकते हैं जिस तरह से मैं आपको यहां पर बीच में बना कर बताने वाली हूं उसी तरह से आप यहां पर भी काउंट करके किनारी साइड से भी बनाना शुर 11, 12, 13, 13 कोलम हम काउंट करेंगी यहां पर हम उपर की ओर 9 कोलम काउंट करेंगी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 कोलम में हम इस तरह से स्वी को निकालेंगी बैक साइड से इस तरह से अब यहां पर देखिए इसी कोलम से हम साइड की ओर काउंट करेंगी 1, 2, 3, 4, 5, 5 कोलम में इस तरह से आ जाएंगी अब यहां पर आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 यहां पर 5 कॉलम इस साइड से छूटे हुए हैं इसके आगे वाले कॉलम में इस तरह से निकालेंगी इस साइड में भी उपर के और निकालेंगी इस तरह से दोनों साइड से एक एक कॉलम उपर चलेंगी 1 2 और यहां पर आ जाएगा यह 3 4 आप चाहें तो 4 टाइम भी निकाल सकते हैं मैं यहां पर 5 टाइम निकाल रहे हुँ इस तरह से देखी इस तरह से 1 2 3 4 5 अब इसके ऊपर आ जाएंगे इस तरह से इसके साइड वाले में और इस साइड में इसके सामने निकालेंगे इस साइड में हम इसके सामने निकालेंगे और इस साइड में भी इसी के सामने निकालेंगे 4 टाइम निकालेंगे one two three और ये four इस तरह से दिखे अन्य बर जाएगा अब आप count कर सकते हैं ये हमारा बीच में आना चाहिए one two three four और ये बीच में one two three four और ये बीच में तो दिखे अन्य बीच में दिखे इहां से हम count करेंगे तो ये वाली column को पड़ाईंगे जिसमें धागा आ है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 काउंट कर लेंगे इन्हें हम छोड़ देंगे और 8 कॉलम में हम निकालेंगे या फिर आप इस तरह से यहाँ पर सुई लेकर आएंगे इस तरह से देखिए इस साइड से काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4 और यह 5 इस साइड से भी काउंट कर सकते हैं और यहाँ आप से भी साइड से भी काउंट कर सकते हैं अब मेटी को इस तरह से घुमा कर पकड़ लेंगे अब यहाँ पर देखिए इस तरह से हम निकालते वह चलेंगे एक कोलम नीचे आएंगे इस तरह से एक कोलम नीचे आएंगे थ्री और यह फोर और यह हो जाता है फाइब इस तरह से फाइब कोलम हमारे इस तरह से भर चुके हैं अब इसकी साइड में आएंगे यहां से इस साइड में आएंगे प्लीज सब्सक्राइब एंगे इसी तरह से निकालते हुए चलेंगे 1 2 3 4 और यह 5 इसे हमें इस तरह से कर लेना है तो दिखिए फ्रेंट इस तरह से मारी डिजाइन बनेंगे से इसी तरह से हमें इस साइड में बनाने हैं देखिए इस तरह से मारा डिजाइन बनेगा अब फिर से हम यहां से आएंगी 7 कोलम छोड़ेंगी जिसमें धागा है उस कोलम को नहीं कांट करना है 1 2 3 4 5 6 7 7 और 8 कोलम में में इस तरह से निकाल लेना है देखिए यहां पर इस तरह से निकालेंगी तो बैक साइड में हमारा इस तरह से धागा आ जाएगा तो हम इसे यहां पर इस तरह से ना निकालते हुए यहांपर निकालेंगे इस कॉलम में और यहां से हम फाइब कॉलम कांट करेंगे One, Two, Three, Four, Five इस तरह से, अब यहांपर इसी तरह से निकालते हुए चलेंगे इस डिजैन को बनाते हुए मेट को आमें बार बार घुमा कर पकड़ लेना है और इसी तरह से हमें बनाते हुए चलना है, धागा बहुत ज्यादा टाइट नहीं खींचना है, फिर से इसी कॉलम में निकालेंगे, और यहां पराते हुए एक कॉलम काउंट कर लेंगे, इस कॉलम में आते हुए इस तरह से डिजाइन को बना लेंगे, और इस डिजाइन से हमारा यह डिजाइन बनकर कम्प्लीट हो जाएगा, फिर हम अगला कलर लगाएंगे, यह देखे फ्रंस, हमने यहां से सुरुआत की थी और यह बनाते हुए पूरा कॉलम इस तरह से कम्प्लीट कर लिया है, जाएन हमारा बनकर इस तरह से कम्प्लीट हो जाएगा, यह राइड साइड में है, और देखे बैक साइड में भी इसी तरह से दिखेगा, देखे इस तरह से इस तरह भी बिल्कुल साफ डिजाइन बनकर आएगा, और यहां पर आते हुए हम यहां पर नॉट लगा देंगे इस तरह से, यह दिजाइन इस साइड में भी कम्प्लीट हो जाएगा, देखे नॉट मैंने लगा लिए है, अभी से कट करके धागा अलग कर देंगे, तो दीके फ्रांट्स अभी यहां पर हम रेड कलर को यूज़ करेंगे, तो दीके फ्रांट्स इस से एक कॉलम उपर निकालने के बाद, मैंने इस कॉलम में निकाल लिया है, अब इसके उपर इस तरह से इसके नीचे वाले कॉलम में आएगे, और यहां पर बनते हुए आएगा इसी तरह से बनाते हुए पूरे डिजाइन को कम्प्लीट कर लेंगी देखे ग्रीन वाले धागे से इस तरह से रेड अधागा हो चुका है अब यहां पर जब अगले वाले कोलम में निकालेंगे तो यहां से हम सीधे यहां पर सुई को लाएंगे इस तरह से और फिर से एक कोलम हम उपर जाएंगे यहां पर यहां पर निकालने के बाद में हम इस इस तरह से इसके ये वाले कोलम में आएंगी उपर वाले कोलम में और दो बार यहां पर निकाल लेंगी तो दिखे फ्रांट्स डिजाइन पूरा बनकर हमारा इस तरह से दीखेगा तो डिजाइन हमारा इस तरह से बनकर आएगा अब यह बाले बीच के डिजाइन को आप किसी बनाकर केंगे पूरी मैट ब्राइंगे पन आथ यहीं है कि इसे बिख सकते और यह इए कि इस दिजाइन को मैं आपको बता देती हूँ अब यहां पर अग्रिन कलर से भी भर सकते हैं यह एक और भी ठर्ड कलर लगा सकते हैं तो दिखिए Sir कि इस तार उटाय। में बहुत भम भानेंगा लिया अब यहां पर एक यहां पर एक इंःआ Schul सुई निकालेंगे इस रोग के सामने अब यहां पर देखिए इस वाले होल में हम दो बार सुई को निकालेंगे और यहां पर हम दूसरे कॉलम में निकालेंगे देखिए यहां पर सुई निकालेंगे और यहां पर हम इसी कॉलम में लाएंगे फिर से यहां अगले कॉलम में जाएंगे अब यहां पर इसके उपर वाले कॉलम में जाएंगे यहां पर हम दो बार सुई को निकालेंगे और यहां पर हम एक एक कॉलम उपर चलते जाएंगे यह देखिए इस तरह से देखिए यहाँ पर मैंने दो बार निकाला है यहाँ पर भी दो बार निकाला है अब अगले वाले कॉलम में जाएंगे इसके उपर फिर से यहाँ पर दो कॉलम निकालेंगे और यहाँ पर एक एक कॉलम में एक एक बार ही निकाल रहे है इस तरह से देखे दो बार निकाल लिया है अब यहाँ पर आएंगे और अगले कॉलम में इस तरफ जाएंगे अब फिर से इस कॉलम में न जाते हुए इस कॉलम में आएंगे जिस तरह से हमने इस साइड में बरा है उसी तरह से इस साइड में आएंगे एकी कॉलम में दो बार फिर से निकाल लेंगे फिर से इस कॉलम में निकाल लेंगे और यहां पर हम एक कॉलम में एक ही बार निकालते हैं, यहाँ पर हम एक कॉलम में दो बार सुई को निकालते हैं, देखे इस तरह से मारा यह डिजाइन बनेगा, और बीच में हम इसे इस तरह से फील कर लेंगे, इसी तरह से हम इसे भी बर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ, तो दे और जो यह कोलम आएंगे वो हम यहां पर यहां पर इस तरह से भरते हुए complete कर लेंगे इस डिजाइन को design बनकर complete हो कर इस तरह से दिखेगा तो अगर आपको यह design यह वीडियो अच्छा लगाया तो please हमें comment करें कि यह design आपको कैसा लगाया अगर डिजाइन अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों को शेयर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद